Welcome to Research Rocks. आज के वीडियो में मैं बताने वाला हूं आपको SIP हम कैसे शुरुआत करेंगे यूजिंग Angel Bee एप्लीकेशन के थ्रू। Angel Bee ये एप्लीकेशन Angel Broking का ही सब पार्ट है, बट Angel Bee ये स्पेशली SIP के लिए बनाई गई है। तो इस एप्लीकेशन के थ्रू हम कैसे SIP स्टार्ट कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है जो मैं आपको मेरे मोबाइल पे दिखाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ Subscribe कीजिए अपने यूट्यूब चैनल को ताकि आपको रोज़ाना टेक वीडियोस मिलते रहे। तो अब हम मोबाइल स्क्रीन पे चलते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहले आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है प्ले स्टोर या आईओएस स्टोर से, और डाउनलोड करने के लिए आपको लिखना है स्पेशली यहाँ पे Angel Bee और एंटर करना है। जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट लिंक आपको दिख रही है Angel Bee की, जो मैं पहले ही डाउनलोड कर चुका हूँ, बट आप सिंपली ऐसा लिखकर डाउनलोड करना है, स्पेशली इन Mutual फंड के लिए बनी है। अब जैसे ओपन करते हो यहाँ पर तो वेलकम टू Angel Bee लिखा है, तो सिंपली आपको साइन इन करना है आपके ईमेल एड्रेस थ्रू या मोबाइल नंबर थ्रू। ये ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर आपके Angel Broking अकाउंट से कनेक्टेड हो। सो मैं यहाँ पर मेरा मोबाइल नंबर लिखता हूँ सिंपली और सबमिट करता हूँ ताकि मुझे एक ओटीपी आएगा। With in a second OTP आ चुका है जो मैं यहाँ पर लिखता हूँ। फिर नेक्स्ट करते हैं हम। लॉगिन किया है यहाँ पर तो मेरा पोर्टफोलियो दिखा रहा है यहाँ पर। अब सिंपली हमें Mutual फंड बाय करने हैं तो यहाँ पर Mutual फंड एक स्पेशली ऑप्शन है नंबर एक का, इस पर हम क्लिक करना है और यहाँ पर Mutual फंड आपको सर्च करने हैं। तो आपको कौन सा Mutual फंड लेना है, आपने पहले ही उसके बारे में रिसर्च कर चुके हो, आप इजीएस्ट वे से आप बाय कर सकते हो। तो आज की डेट में यदि आप परचेस करते हो एसबीआई का Mutual फंड, एक साल का रिटर्न है उसका 16.6% और तीन साल का रिटर्न है उसका 21.8%। तो Mutual फंड और SIPs हम कभी भी तीन साल के लिए लॉक करनी चाहिए हमें, फाइव इयर्स पाँच साल के लिए कोई मेक सेंस नहीं है उसे लॉक करना। तो हम सेलेक्ट करते हैं यहाँ पे SIP number one SBI की। बॉटम ऑफ द स्क्रीन पे देखते हो आप तो invest SIP add a chart. So invest SIP, जैसे इन्वेस्ट SIP क्लिक करता हूं मैं तो जैसे यहाँ देख रहे हो आप investment type SIP, monthly investment और लमसम दो ऑप्शन है, लेकिन हम जाएंगे मंथली इन्वेस्टमेंट के लिए। और यहाँ पर मिनिमम शुरुआत करनी है आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ से और मैक्सिमम आप कितना भी कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर मैक्सिमम लिखता हूँ फाइव थाउजेंड और यहाँ अनटिल कैंसिल है तो इसे अनटिल कैंसिल के बजाय हमें तीन साल सेलेक्ट करना है जो कि हमने पहले ही डिसाइड कर और सिंपली प्रोसेस करना है। अब प्रोसेस करते हो तो यहाँ पर ये अमाउंट बता रहा है, इन्वेस्टमेंट अमाउंट। यहाँ पर बैंक अकाउंट है मेरा ऑलरेडी कनेक्टेड है Angel Broking से, अदरवाइज आप यहाँ सिंपली ऐड बैंक अकाउंट कर सकते हो। तो अकाउंट नंबर लिखना है, SIP कोड और बैंक नेम और सबमिट कर देना है, तो वो बैंक अकाउंट यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर SIP की डिटेल दिखा रहा है, SBI इक्विटी फंड लिया है मैंने 5000 मेरी मैक्सिमम अमाउंट है, इन्वेस्टमेंट पीरियड है 36 मंथ, SIP स्टार्ट होगी मेरी 15 जून से। इससे पहले की कोई डेट है तो मोस्ट ऑफ टाइम ऐसा नहीं होता उससे पहले की डेट मिल जाए। जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पर फोर्टीन ऑफ जून अवेलेबल है और 15 जून, फिर 25 और 28। जो ब्लैक और डार्क दिख रहा है वो डेट आप सेलेक्ट कर सकते हो, ना कि 16, 17, 18, 19, 20, ये कोई भी नहीं कर सकते। तो हम 15 ही सेलेक्ट करेंगे, डन, और सबमिट करता हूँ और प्रोसेस करता हूँ। अब इसके बाद सिंपली आपको प्रेफर करना है कि ऑथेंटिकेशन आप क्या देना चाहते हो, नेट बैंकिंग, आधार कार्ड और यूपीआई ऑटो पे। सो मैं आधार कार्ड के थ्रू जाता हूँ यहाँ पे। अब यहाँ पर आपको सिक्योरिटी कोड आया है और सबमिट करता हूँ मैं। तो ये आधार की मिनिमम इंफॉर्मेशन आ चुकी है यहाँ पर मेरी ऑल इंफॉर्मेशन। जैसे कि ये 15 जून से स्टार्ट होगी तो 15 जून 2025 को एंड होगी। मेरी बैंक डिटेल आ चुकी है यहाँ पर, मेरा नाम, मोबाइल नंबर और एड्रेस, और साइन करता हूँ मैं सिंपली। मुझे ये पूरी प्रोसेस मंजूर है भाई। अब आगे बढ़ते हैं हम, साइन। अब यहाँ पर आपको आपका आधार नंबर लिखना है, जो भी आपका आधार नंबर होगा 12 डिजिट। फिर उसके बाद सेंड ओटीपी करना है। अब यहाँ पर एक ओटीपी आपको रिसीव होगी जो मोबाइल नंबर आपके आधार से कनेक्टेड होगा उस पर, जो कि मुझे आ चुकी है। अब मैं वेरीफाई कर रहा हूँ इसे। अब जैसे ही मैं वेरीफाई करता हूँ, वेरिफिकेशन सक्सेसफुली हो रहा है। अब यहाँ पर देखिए साइन सक्सेसफुली डन हो चुका है मेरा। अब प्रोसेस सक्सेसफुली होने के बाद यहाँ पर देख पा रहे हो आप, SIP fund direct plan growth लिया है मैंने और उसकी प्रोसेस आज मैंने ऑर्डर प्लेस की है। जैसे कि order place six of May 2020, detail back में बता रहा है, लेकिन इसकी प्रोसेसिंग शुरू होगी सिक्स सिक्स ट्वेंटी ट्वेंटी टू से, मतलब कल इसकी प्रोसेसिंग होगी। और SIP रजिस्टर होगी सात छः दो हज़ार बाईस को, मतलब वर्किंग डे के दिन प्रोसेस होगी। तो ये एक सिंपल प्रोसेस है SIP शुरुआत करने की। तो ये प्रोसेस आप कीजिए और बहुत ही ईजीएस्ट वे से SIP स्टार्ट कर सकते हो Angel Bee एप्लीकेशन के थ्रू।
आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो बंद करने से पहले प्लीज Subscribe कीजिए अपने यूट्यूब चैनल Research Rocks को, ताकि आपको रोजाना अपडेटेड वीडियोस मिलते रहे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।